NCERT की किताबों में अब इंडिया की जगह भारत शब्द का इस्तेमाल होने वाला है। इसे लेकर सियासी चर्चाएँ शुरू हो गई हैं। विपक्षी पार्टियाँ सत्तारूढ़ बीजेपी पर कई सारे आरोप लगा रही हैं। क्या पूरी कहानी है, चलिए जानते हैं। राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद NCERT की पुस्तकों में संशोधन किए जाने को लेकर हाई लेवल कमेटी की ओर से सिफारिशें की गई हैं। इसमें स्कूली पाठ्य पुस्तकों में इंडिया की जगह भारत शब्द का इस्तेमाल करने का सुझाव दिया गया है। इस पर विपक्ष के कई दलों के नेताओं ने कड़ी आपत्ति जाहिर करते हुए भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधा है। विपक्ष ने आरोप लगाया है कि सत्तारूढ़ बीजेपी इतिहास बदलना चाहती है और ऐसे हताशा भरे कदम उठा रही है, क्योंकि उसे विपक्षी गठबंधन Indian National Development Inclusive Alliance यानी इंडिया से हार का डर सता रहा है। कांग्रेस के संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल ने कहा कि इंडिया शब्द उतना ही गौरवशाली है जितना कि भारत, लेकिन सत्तारूढ़ दल और सरकार एक पूरी पीढ़ी को उस शब्द से नफरत करवाने की कोशिश करना चाहती है, जिसके प्रति हम बहुत गर्व महसूस करते हुए बड़े हुए हैं। उन्होंने ये भी कहा कि बीजेपी ना तो भारत को लेकर गंभीर है और ना ही इंडिया को लेकर कभी गंभीर है। वेणुगोपाल ने आरोप लगाया कि नाम बदलना सिर्फ ध्रुवीकरण का प्रयास मात्र है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अंबिका सोनी ने कहा कि संविधान में लिखा है इंडिया जो भारत है, दोनों नाम एक है। राष्ट्रीय जनता दल के सांसद मनोज झा ने कहा कि इंडिया गठबंधन के गठन के बाद से ये बीजेपी शासन की एक उन्मादी प्रक्रिया है। उन्होंने दावा किया कि अगर इंडिया गठबंधन अपना नाम बदलकर भारत कर लेता है तो क्या वो देश का नाम बदलकर जम्बू द्वीप या कोई और नाम रखेंगे। aamaadmiparty के मुख्य प्रवक्ता प्रियंका कक्कड़ ने कहा कि ये दिखाता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इंडिया गठबंधन से कितना डर है। उनके गठबंधन के साथ ही उन्हें छोड़ रही हैं। नाम बदलने के बजाय बेरोजगारी, महंगाई और भ्रष्टाचार के मुद्दों पर ध्यान केंद्रित करने का प्रयास किया जाना चाहिए। द्रमुक के प्रवक्ता सरवनन अन्नादुरई ने कहा कि बीजेपी अपने कुशासन से लोगों का ध्यान भटकाने के लिए नाम बदलने की राजनीति कर रही है। कांग्रेस नेता और कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री डी के शिवकुमार ने कहा कि NCERT समिति की सिफारिश गलत है और इस कदम के पीछे एनडीए का हाथ है। शिवसेना की नेता प्रियंका चतुर्वेदी ने कहा कि ये देश का दुर्भाग्य है कि इंडिया बनाम भारत का मुद्दा बनाया जा रहा है। हमारे संविधान में डॉक्टर बी आर अंबेडकर की ओर से लिखा गया है इंडिया दैट इज भारत. उन्होंने कहा कि आने वाली पीढ़ी आपको इस भेदभाव के लिए माफ नहीं करेगी। हमारे लिए इंडिया भी भारत और हिंदुस्तान है।